जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सूर्य के गोचर की। सूर्य का राशि परिवर्तन कन्या राशि के लोगों के लिए कैसे प्रभाव लेकर आने वाला है। देखिए, नवग्रहों में सूर्यदेव अकेले ऐसे देव हैं जो कि प्रत्यक्ष रूप से देखे जा सकते हैं, यानी सूर्य ग्रह प्रत्यक्ष रूप से देखे जा सकते हैं। और सूर्य लगभग एक महीने तक एक राशि में रहते हैं, उसके बाद राशि परिवर्तित करते हैं। और सूर्य का जो ये गोचर है, एक राशि से दूसरी राशि में जाना, ये संक्रांति कहलाता है। 14 मार्च शनिवार दोपहर ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट पर सूर्यदेव कुंभ राशि से निकलकर मीन राशि में प्रवेश करने वाले हैं, जो कि इनके मित्र बृहस्पति की स्वामित्व वाली राशि है, जल तत्व की राशि है। और सूर्यदेव अग्नि तत्व वाले ग्रह है, यानी अग्नि तत्व की राशि जल तत्व की राशि में प्रवेश करने वाली है। तो ये जो गोचर होगा ये काफ़ी प्रभावशाली रहेगा और इसका प्रभाव कन्या राशि के लोगों पर कैसा होगा ये हम जानेंगे। तो सबसे पहले तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पास में जो घंटी का बटन है उसको दबा दें ताकि हमारी आने वाली सभी वीडियोज की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। दोस्तों, सूर्यदेव जो हैं उनका हमारी कुंडली में बहुत अधिक महत्वपूर्ण स्थान होता है। हमारे जीवन में हमारे पिता के कारक ग्रह सूर्य माने जाते हैं। जो हमें अपने जीवन में मान सम्मान मिलता है वो सूर्यदेव की वजह से मिलता है। जो उच्च पद मिलता है वो सूर्यदेव की वजह से मिलता है। सरकारी नौकरी, उच्च पद वाली नौकरी या नौकरी, ये हमें सूर्यदेव की कृपा से मिलती है। हमारा कितना वर्चस्व बढ़ता है ये हमें सूर्यदेव की वजह से मिलती है। पदोन्नति सूर्यदेव की वजह से मिलती है। यानी हमें अपने जीवन में ऊंचा उठने के लिए, हमें अपने जीवन में सबसे ऊपर जाने के लिए सूर्यदेव को मजबूत करना बहुत अच्छा होता है और सूर्य का हमारी कुंडली में मजबूत होना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो आज की इस वीडियो में हम ये जानने वाले हैं कि 14 मार्च से 13 अप्रैल तक का समय कन्या राशि के लोगों के लिए सूर्यदेव कैसा बनाने वाले हैं। देखिए, कन्या राशि के लोगों की बात कर रहे हैं तो आपके लिए जो सूर्यदेव है वो आपके बारहवें भाव के स्वामी हैं, यानी आपके व्यय भाव के स्वामी हैं। और अभी ये जो गोचर होगा ये आपके सातवें भाव में होगा, जो कि आपका दाम्पत्य जीवन का भाव है और आपके साझेदारी का भाव है, व्यापार का भाव है। तो इसका जो प्रभाव है वो देखिए आपके व्यापार पर बहुत ज़बरदस्त देखने को मिलेगा और आपके परिवार पर भी बहुत देखने को मिलेगा। ये गोचर आपके जीवन में अगर आप व्यापार करते हैं तो बहुत अच्छे परिणाम देने वाला होगा। ये एक महीना आप अपने व्यापार को तेज गति से चलता हुआ पाएंगे, अपने व्यापार में विस्तार देखता हुआ पाएंगे, यानी आपका बिजनेस तेज गति पकड़ेगा, उसका विस्तार होगा, दिन दोगुनी रात चौगुनी बढ़ सकता है। इतना विस्तार आप अपने बिजनेस का इस समय कर सकते हैं। सूर्य की कृपा के पात्र आप इस समय बने हुए हैं।
और समाज के जो रसूखदार व्यक्ति हैं, यानी जाने माने जो समाज के व्यक्ति हैं, उनके साथ मिलने से आपको अपने बिज़नेस में लाभ दिखाई देगा। उनके साथ उठना बैठना आपके लिए इस समय समाज में आपका वर्चस्व बढ़ाने वाला साबित होगा। और अगर आप नौकरी करते हैं तो देखिए नौकरी करने वाले लोगों के लिए भी ये सूर्य का गोचर इस एक महीने में आपके लिए खुशियों की ढेरों सौगात लेकर आया है। इस समय आपको अपनी नौकरी में पदोन्नति मिलने का योग है, आपका वृद्धि, वेतन वृद्धि होने का योग है। देखिए कुछ ऐसी परिस्थितियाँ विकसित होंगी जो आपकी तनख्वाह में वृद्धि करने का योग बना रही है। तो आपके करियर को लेकर तो ये गोचर बहुत ही अच्छा रहने वाला है। यानी सूर्य के जो इम्पोर्टेंस है आपके लिए, जो सूर्य की कुंडली में इम्पोर्टेंस होती है, वो सभी इच्छाएँ आपकी पूरी होंगी, वो सभी जो भाव है उनमें सूर्यदेव का प्रभाव आपके लिए रहेगा। नौकरी अच्छी होगी, धन आएगा, व्यापार अच्छा होगा, धन आएगा, लाभ की स्थितियाँ बनेंगी और तनख्वाह में वृद्धि होगी तो आर्थिक तौर पर आप मजबूत रहेंगे। करियर के लिए काफ़ी अनुकूल आपके लिए रहेगा। उन लोगों के लिए जो बिजनेस शुरू कर रहे हैं, उन लोगों के लिए जिनके पास नौकरी नहीं है, नौकरी दिलाने का काम इस समय होगा। और देखिए विदेशी माध्यमों से जो बिजनेस कर रहे हैं, किसी भी तरह से आप विदेश से जुड़े हुए हैं, विदेश में रह रहे हैं, तो भी बिजनेस में बहुत अच्छा लाभ होगा। विदेशी माध्यमों से तो ज़बरदस्त लाभ की प्राप्ति आपके लिए होने वाली है। और अगर आप किसी मल्टीनेशनल कंपनी में काम कर रहे हैं तो वहाँ काम करने वाले लोगों के लिए तो खुशियों की घड़ी आने वाली है। यानी आपको बहुत से ऐसे मौके मिलने वाले हैं जो आपको आगे लेकर जाएँगे, आप अपने लक्ष्य को बड़ी आसानी से छू पाएँगे। और दाम्पत्य जीवन की देखिए बात करें तो दाम्पत्य जीवन में कुछ बीच में उतार चढ़ाव की स्थितियाँ ज़रूर बन सकती हैं, लेकिन फिर भी यहाँ देखिए अग्नि तत्व का राशि, अग्नि तत्व के हैं ग्रह सूर्य और जल तत्व की राशि में प्रवेश कर रहे हैं, तो दाम्पत्य जीवन में तो थोड़ा बहुत उपाल आएगा ही, थोड़ा बहुत उछाल तो आएगा ही। तो इस समय आपको थोड़ा सा संयम रखना होगा, खासतौर से तब जब आप अपने जीवन साथी के साथ बैठकर किसी मुद्दे पर बात कर रहे हो, उस समय आपको थोड़ा सा यहाँ सावधानी रखनी होगी, क्योंकि यहाँ नोकझोंक की स्थिति बन सकती है, कुछ लड़ाई झगड़े की स्थिति बन सकती है। तो स्थितियों को अपने काबू में रखेंगे तो बड़ी आसानी से सबको आप अच्छे से कर पाएँगे। तो अपने व्यवहार पर थोड़ा सा ध्यान देना होगा तो आपको अच्छी सफलता आपको हर क्षेत्र में मिलेगी। इसके अलावा अगर आपका कोई काम लंबे समय से रुका हुआ था तो उस काम को आप पूरा कर पाएँगे। और देखिए विरोधियों पर आप इस समय काफ़ी हावी रहने वाले हैं, यानी आपके जो कंपटीटर हैं, जो आपके विरोधी हैं, उनको आप इस समय परास्त कर पाएँगे। इसके साथ ही बहुत अच्छा एक योग बना हुआ है आपके लिए, देखिए विदेश जाने का योग।
सूर्य की कृपा से आपको इस समय विदेश जाने का मौका भी मिल सकता है। विदेश जाने के कई योग आपके लिए बने हुए हैं। आपके लिए इस समय आपके जीवन में परिवर्तन लेकर आया है। आपके समय को परिवर्तित करने वाला ये गोचर होगा। नौकरी में तो प्रमोशन मिलेगा ही मिलेगा। नया बिजनेस अगर करने की आप सोच रहे हैं, अगर कोई बिजनेस आप शुरू करना चाहते हैं, स्टार्टअप आप करना चाहते हैं, तो उसके लिए अच्छा योग होगा। और नौकरी करते हुए अगर, अगर, अगर आप कुछ छोटा मोटा बिजनेस करना चाहते हैं तो उसके लिए भी ये जो सूर्य का गोचर है बहुत अच्छा है। तो ये सूर्य का परिवर्तन आपके करियर में आपके लिए सकारात्मक परिणाम लेकर आया है। आप अपने जीवन में कई तरह के सकारात्मक परिणाम इस समय ज़रूर देखेंगे। करियर को आगे लेकर जाने वाले आप साबित होंगे। सुख, सुखद समाचार आपके लिए होंगे। खुशियों के समाचार आपको मिलेंगे। और ऑफिस में, जो ऑफिस में काम करते हैं उनके लिए आपकी साख बढ़ेगी, यानी आपका मान सम्मान ऑफिस में बढ़ता हुआ नजर आएगा। तो काफ़ी अच्छे योग हैं, इन योगों का आपको ज़रूर फ़ायदा उठाना चाहिए। और देखिए, विद्यार्थियों की अगर हम बात करें तो विद्यार्थियों के लिए भी ये जो समय है काफ़ी अनुकूल है। उन लोगों के लिए बहुत अच्छा है जिन्होंने अभी अपनी, अभी अभी अपनी एजुकेशन कंप्लीट की है, तो उनका मल्टीनेशनल कंपनियों से ऑफर आ सकते हैं, उनका अच्छा प्लेसमेंट हो सकता है। जो आपकी जो शुरुआत होगी वो काफ़ी अच्छी हो जाएगी। इस समय आपने जो मेहनत की है उसका अच्छा रिजल्ट आपको मिलेगा। छोटे बच्चों की बात करें तो काफ़ी खुशी के साथ नई क्लास में जाएंगे, नए बुक्स को पढ़ेंगे, तो काफ़ी इंजॉय वाला समय होगा। ये समय होगा आप अपने बच्चों पर ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान दें, उन पर ज़्यादा से ज़्यादा आप फोकस करें। साथ ही खर्चे का योग भी है, संतान के ऊपर खर्चे का योग बना हुआ है। इस एक महीने में तेरह अप्रैल तक संतान के ऊपर आप खर्च करेंगे, उनकी शिक्षा में कुछ इन्वेस्ट आप करने वाले हैं, जिसे देखकर आपको खुशी भी होगी। तो ये संतान के ऊपर आप खर्च करने वाले हैं। देखिए, ये जो एक महीना है, इस एक महीने में आप ओम सूर्याय नमः इस मंत्र का जप जरूर करें। सुबह के समय करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। इस मंत्र का अगर आप जप करते हैं तो सूर्य का जो प्रभाव है वो आपके ऊपर बहुत प्रभावशाली रहेगा। दाम्पत्य जीवन में जो नोकझोंक की स्थितियां बनेंगी उनमें काफ़ी हद तक वो बदलाव लेकर आएगा। आपकी जो आ, साथी के साथ कोई स्थिति, कलह की स्थिति बनने वाली होगी, उसमें वो थोड़ी गिरावट लेकर आएगा। तो स्थितियां जो हैं आप अपने पक्ष में कर सकते हैं इस मंत्र का जप करके। इसके अलावा प्रेम जीवन की अगर बात करें तो प्रेम जीवन के लिए ये जो समय होगा ये काफ़ी ठीक ठाक सा दिख रहा है। प्रेम जीवन आपका ठीक ठाक रहेगा और पारिवारिक जीवन अपने माता पिता के साथ भी आपके संबंध अच्छे रहेंगे। तो यहाँ पारिवारिक जीवन अच्छा रहेगा। पारिवारिक जीवन के लिए स्थितियाँ सामान्य बनी हुई है, बस जीवन साथी के साथ ही थोड़ी सी कहा सुनी हो सकती है, क्योंकि दाम्पत्य जीवन है, सातवां भाव, तो और वहाँ जब जल, जल तत्व और अग्नि तत्व मिलेंगे तो देखिए उबाल तो आएगा ही आएगा। एक को शांत बैठना पड़ेगा।
एक अगर शांत बैठेगा तो स्थितियाँ नॉर्मल हो जाएंगी। तो यही कोशिश करनी है आपको कि आप शांत रहें और हर बात को सावधानी पूर्वक आप सुधारें तो आपके लिए अच्छा रहेगा, ताकि स्थितियाँ आगे ना बिगड़ें। तो इस सूर्य के गोचर को देखिए, हम आपके लिए बहुत अच्छा कह सकते हैं, क्योंकि आपको कई सारे, बहुत ही सारे आपके लिए लाभ की स्थितियां बन रही हैं। तो इस समय को आप अच्छे से एंजॉय कर सकते हैं। तो अगली वीडियो में मिलेंगे अगले राशिफल के साथ। तब तक हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें और लाइक भी करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आप सभी का हमारी वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।